Millat Times में आपका स्वागत है। दिवाली के मौके पर दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर में पूजा करने और उसके लिए सारे दिल्ली वालों को साथ आने का अभियान चलाने और इस पूजा को टीवी चैनलों पर लाइव चलाए जाने को लेकर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के कुछ पुराने साथी उनसे नाराज दिख रहे हैं। आम आदमी पार्टी के पूर्व सदस्य और चांदनी चौक से लोकसभा के उम्मीदवार रहे पत्रकार आशुतोष ने केजरीवाल की दिवाली पूजा पर तंज कसा है। दिवाली के दिन दिल्ली वालों के साथ पूजा करने के लिए टीवी पर विज्ञापन देने और इस पूजा को लाइव किए जाने पर आशुतोष ने लिखा, अरविंद केजरीवाल को हिंदू नेता होने पर बहुत बहुत बधाई। महाराष्ट्र में धार्मिक स्थलों को खोले जाने पर कुछ पार्टियां राजनीति शुरू कर दी हैं और इसको हिंदुत्व की जीत बता रही हैं। भारतीय जनता पार्टी ने इसको हिंदुत्व की जीत करार दिया है। भाजपा के बयान पर शिवसेना ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि धार्मिक स्थलों को बंद किए जाने का फैसला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनहित को देखते हुए लिया था और इसका हिंदुत्व से कोई लेना देना नहीं है। संजय राउत ने कहा कि लॉकडाउन के साथ मंदिरों को भी बंद करने का फैसला लिया गया था। ऐसे में भाजपा के जरिए इसे हिंदुत्व की जीत बताकर श्रेय लेने की कोशिश करने की कोई वजह उनके पास नहीं दिखती है। बिहार के एनडीए सरकार में लंबे समय से उप मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी संभाल रहे सुशील मोदी को अब उप मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाएगा, बल्कि इसके लिए अब उन्हें केंद्र सरकार की कैबिनेट में नई जिम्मेदारी दी जाएगी। उनकी जगह बिहार के अगले उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद होंगे, जो कटिहार से बीजेपी के विधायक बने हैं। चौथी बार नीतीश कुमार कल मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। लेकिन कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री तारिक अनवर ने कहा कि हालिया बिहार विधानसभा चुनाव नतीजों के बाद भले ही नीतीश कुमार फिर से राज्य के मुख्यमंत्री बन जाएं, लेकिन इस बार राज्य की बागडोर किसी और के हाथ में होगी और नीतीश कुमार रिमोट से चलाए जाने वाले मुख्यमंत्री होंगे। समाचार एजेंसी एएनआई से बातचीत में तारिक अनवर ने कहा कि बीजेपी ने जानबूझकर और सियासी रणनीति के तहत नीतीश कुमार को कमजोर किया है। मशहूर बंगला अभिनेता सौमित्र चटर्जी अब नहीं रहे। आज उनका एक लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। वो लंबे समय से बीमार चल रहे थे। कोलकाता के एक प्राइवेट अस्पताल में उन्होंने आखिरी सांस ली। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित सौमित्र चटर्जी को लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा गया था, लेकिन वो रिस्पॉन्स नहीं कर रहे थे। पचासी साल की उम्र में उस दुनिया को छोड़कर चले गए।